तो भाइयों आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel sports fantasy Guruji में। तो भाई सबसे पहले उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग ठीक होंगे और स्वस्थ होंगे। फिलहाल भाई मैं भी ठीक हूं। तो आज इस वीडियो के अंदर मैं आप सबके लिए लेके आया हूं दी हंड्रेड टूर्नामेंट के मैच नंबर तेरह और मैच नंबर चौदह का प्रेडिक्शन, ठीक है। तो सबसे पहले तो आप कमेंट करके बताना कि आपको मेरा थंबनेल कैसा लगा, और साथ ही में आप ये बताना कि भाई मैं दी हंड्रेड के दो मैचेस हैं, दोनों मैचेस को एक सिंगल वीडियो में कवर कर रहा हूं, तो इससे आप सेटिस्फाई तो आपको इससे कोई दिक्कत तो नहीं है, ठीक है। अब भाई आप थंबनेल देखो, थंबनेल में क्या लिखा है, विंस या बेंटन, देखो कौन फ्लॉप होगा आज, ठीक है। तो मैं एक बात यहाँ क्लैरिफाई करना चाहूंगा भाई, ऐसा नहीं है कि आज इस वीडियो के अंदर मैं सिर्फ विंस और बेंटन के ऊपर बात करूंगा, बल्कि आपको मैं क्लियर करके चलूं कि आज इन दोनों ही मैचेस में पार्टिसिपेट करने वाले हर एक प्लेयर के बारे में इन डिटेल ना सिर्फ आपको बताऊंगा बल्कि समझाऊंगा कि भाई कौन सा बल्लेबाज कौन से गेंदबाजों के सामने अच्छी बल्लेबाजी कर सकता है या कौन सा गेंदबाज कौन से बल्लेबाज को जल्दी निपटा सकता है, ठीक है। अब कुल मिला के बात यह है कि अगर आप मैच नंबर तेरह और मैच नंबर चौदह में फैंटेसी के फील्ड में अच्छा परफॉर्म करना चाहते हैं, चाहे आप मेगा लीग की बात कर लें चाहे आप स्मॉल लीग की बात कर लें, तो भाई यूं समझे वीडियो खास आपके लिए बनी है। बस शांति से बैठ के इस वीडियो को पूरा जरूर देख लेना, कैसे क्यों सारी बात बताऊंगा, बस वीडियो देखते जाओ। तो सबसे पहले भाई मैं आपसे बात करने वाला हूं मैच नंबर तेरह की प्रेडिक्शन के बारे में। ये मैच है बीपीएच और एसओबी की टीम के बीच। ये स्टार्ट होने वाला है भारतीय समय अनुसार शाम सात बजे, खेला जाएगा बर्मिंघम में, ठीक है। और भाई वीडियो में आगे चलने से पहले हम बात कर लेते हैं कि भाई कल फैंटेसी के फील्ड में अपना दिन कैसा रहा। तो कल आप जानते हो दो मैच थे, पहला इंडिया श्रीलंका का वनडे मैच और दूसरा दी हंड्रेड का। तो इंडिया श्रीलंका का जो मैच है वहां तो अपने को कोई दिक्कत थी नहीं, अपन ने वन साइड बड़े आराम से इंडिया श्रीलंका मैच में विन कर लिया। और मैं आपको क्लियर बता दूं भाई दी हंड्रेड में मेरा दिन अच्छा नहीं था, दी हंड्रेड में कल मेरे को लॉस हुआ है और लॉस हुआ है 8.50 पॉइंट से, ठीक है। 8.50 पॉइंट से कल मेरा लॉस हुआ है। और दी हंड्रेड के अंदर मैं आपको बता दूं डिफरेंस इतना सा था कि मेरी फैंटेसी टीम में शाकिब महमूद था, अपोनेंट के पास मिचेल सेंटनर था। अब वीस से अपना एडम ज़ैम्पा था, अपोनेंट का Will Jacks था, लेकिन मिचेल सेंटनर ने शाकिब के कंपेयर में जो ज्यादा फैंटेसी पॉइंट दिए उससे अपोनेंट को 18 फैंटेसी पॉइंट की लीड मिल गई, और जबकि मेरे पास वाइस कप्तान में 9.50 की लीड थी। तो ओवरऑल मैं इस मैच में 8.50 से हार गया। लेकिन आप लोग जानते अगर विन करेंगे तो हारना भी है, लेकिन आप लोग ये भी जानते होंगे अगर भाई मेरे को किसी मैच में लॉस होता है तो उसके बाद अपना कमबैक जबरदस्त होता है और इतनी तगड़ी फैंटेसी टीम अगले मैच में अपनी परफॉर्म करती है कि अपोनेंट सोचने में मजबूर हो जाता है कि आज किस अपोनेंट से पलटा पड़ गया। बाकी भाई अगर आपने अभी तक मेरे telegram channel को ज्वाइन नहीं किया तो ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। इससे के अलावा यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बिल्कुल फ्री में सब्सक्राइब कर सकते हो। तो चलो सबसे पहले बात करेंगे वेन्यू के बारे में। तो भाई मैं आप सबको बता दूं इस वेन्यू पे साल दो हज़ार चौबीस में कुल चार मैच हुए, चार में से एक मैच बारिश के चलते रद्द हुआ था, तीन मैच कंप्लीट हुए, तीन में से दो बार पहले बैटिंग वाली टीम ने और एक बार चेस वाली टीम ने मैच विन किया। ओवरऑल बात की जाए तो इस वेन्यू पे अब तक कुल बारह मैच हुए हैं, बारह में से छह बार पहले बल्लेबाजी वाली टीम ने मैच विन किया और पांच बार चेस वाली टीम ने। आपको बता दूं दी हंड्रेड टूर्नामेंट साल दो हज़ार इक्कीस में स्टार्ट हुआ था, तो साल दो हज़ार इक्कीस में यहाँ पे चेस वाली टीम ने ज्यादा मैच जीते। साल दो हज़ार बाईस और तेईस के अंदर पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम ने मैचेस को ज्यादा विन किया। अब मैं आपको एक बात बता दूं, साल 2023 में इस वेन्यू में जो तीन मैच हुए, मैंने एक पैटर्न को नोटिस किया। मैंने क्या नोटिस किया, मैंने देखा होने चार मैच थे, बारिश की वजह से तीन मैच कंप्लीट हुए। जो तीन मैच कंप्लीट हुए उनमें ये देखा गया कि एक पर्टिकुलर टीम थी जो बल्लेबाजी और गेंदबाजी में अच्छा कर रही है और दूसरी टीम ना तो बल्लेबाजी में अच्छा कर रही है ना गेंदबाजी में अच्छा कर रही है। तो मैं आपको ये समझा रहा हूँ कि इस मैच में मेगा लीग में आपने अच्छा परफॉर्म करना है। मेगा लीग की फैंटेसी टीम जो आपने बना रखी है वेल एंड गुड है, लेकिन मेरी प्रिडिक्शन का यूज करके दो एक्स्ट्रा फैंटेसी टीम और बना लेना। कैसे? सबसे पहले एक फैंटेसी टीम बनाना कि भाई बीपीएच टीम के बल्लेबाज आज इस मैच में अच्छा करेंगे और बीपीएच टीम के गेंदबाज इस मैच में अच्छा करने वाले हैं और बीपीएच टीम इस मैच को वन साइड विन करेगी। दूसरा मेगा लीग में आपने फैंटेसी टीम बनाना है कि भाई एसओबी टीम के बल्लेबाज अच्छा करेंगे और एसओबी टीम के गेंदबाज अच्छा करेंगे, यानी एसओबी की टीम इस मैच में वन साइड विन करेगी। तो ये दो बैकअप के तौर पे मेगा लीग में फैंटेसी टीम जरूर बना के रखना और निश्चित तौर पे इस मैच में आप मेगा लीग में अच्छा परफॉर्म कर पाएंगे अगर आप सारे सिनेरियो को इस मैच में कवर करके चलते हैं। बाकी आप देख लो जो पिछले तीन मैच इस वेन्यू पे हुए उनमें बल्लेबाजों ने बल्ले के साथ 748 फैंटेसी पॉइंट आपको दिए, तो गेंदबाजों ने बल्लेबाजों को आउट करके 1025 फैंटेसी पॉइंट दिए। यहां से हुआ क्या था कि एक टीम के बल्लेबाज अच्छा कर रहे हैं, फिर उससे टीम के गेंदबाज गेंदबाजी में अच्छा कर रहे हैं, तो इसके चलते बल्लेबाजों के कंपेयर में गेंदबाजों के पास फैंटेसी पॉइंट ज्यादा है। तो इसलिए मैं कह रहा था अपनी फैंटेसी टीम आपको ऐसे जरूर बना के चलने हैं। बाकी ओवरऑल बात की जाए तो इस वेन्यू पे गेंदबाजों का बोलबाला रहा है। तेज गेंदबाज ने पिछले तीन मैच में 28 बल्लेबाजों का आउट किया, तो स्पिन गेंदबाज ने 13 बल्लेबाजों का आउट किया। और मैंने आपको कह रखा है जब भी किसी वेन्यू के ऊपर गेंदबाजों का औसत 25 के नीचे हो तो ये समझ लिया करो कि इस वेन्यू के ऊपर गेंदबाज अच्छा करते हैं कंपेयर में बल्लेबाजों के। तेज गेंदबाजों का औसत 16.67 है, स्पिन गेंदबाज का 24.69 है। तो एक बार फिर से आप मान के चल सकते हैं कि गेंदबाजों का यहाँ पे बोलबाला रहेगा। और दी हंड्रेड में अब तक जितने भी मैचेस हुए, 12 लगभग मैच मैंने देखे हैं, तो मैक्सिमम मैचेस में यही देखने को मिला कि गेंदबाजों का पलड़ा बल्लेबाज के कंपेयर में भारी है। तो आप समझ गए वैसे वेन्यू को। बाकी भाई मैं आपको एक बात बता दूं, किसी वेन्यू के ऊपर फीमेल का क्रिकेट मैच होगा इस मैच से पहले, तो वो मैच में थोड़ा सा एक बार आप देख लेना क्या स्कोर बना है, कौन से टाइप के गेंदबाज ने कैसा परफॉर्म किया, तो आपको और भी बेहतर आइडिया मिल जाएगा इस वेन्यू के बारे में। ग्राउंड ग्राउंड डायमेंशन की बात की जाए तो 63, 69 स्क्वायर बाउंड्री है, सामने छियासठ और तिहत्तर मीटर आपको देखने को मिल जाएंगे। अब बात करते हैं बीपीएच टीम के प्लेइंग इलेवन के बारे में। तो भाई मैं आपको ये बात बता दूं कि इनकी टीम में एक चेंज हो सकता है अगर टीम चाहे तो। जैमी स्मिथ अगर पूरी तरह फिट है तो इस मैच में डोनाल्ड के प्लेस पे खेल सकता है। डोनाल्ड विकेट कीपर बल्लेबाज, जैमी स्मिथ विकेट कीपर बल्लेबाज। और आपको मैं बता दूं इस वेन्यू पे साल 2023 में खेले गए दो मैच में जैमी स्मिथ ने बल्ले के साथ जबरदस्त परफॉर्म किया था। अगर जैमी स्मिथ ये मैच में खेलता है तो आपकी फैंटेसी टीम में डिफरेंशियल प्लेयर बन सकता है और आप इसे फैंटेसी टीम में लेके चल सकते हैं। बाकी बीपीएच टीम में कोई भी चेंजेस होने के चांस काफी कम है। वापस से बेन डकेट लियाम ओपन कर सकते हैं, मोइन अली चार पे, मुसली नंबर छह पे, फिर बेथल आपको नंबर बेहतर नंबर छह पे नजर आएंगे। होवल है, किम्बर है, श्रीन एबेट है, एडम मिलने है, टिम साउदी है, ठीक है। तो इस तरह से इनकी टीम आपको नजर आ सकती है ये वाले मैच में। अब डोनाल्ड की बात करते हैं। साल 2024 में तीन मैच खेले, अभी रिसेंटली हंड्रेड में तीनों ही मैच में एक बार भी डबल डिजिट में नहीं गया। अगर आप इनकी ओवरऑल परफॉर्मेंस देखें, तेरह मैच में तीन सौ चौबीस रन, चौबीस पॉइंट नौ दो की बल्लेबाजी औसत है। अपोनेंट टीम से मैच खेला नहीं, इस वेन्यू पे तीन मैच में चौसठ रन, बत्तीस की औसत है। सामने बात करें, ओवरटन ने सत्ताईस में चौंतीस रन देके दो बार आउट कर दिया। डैनी ने 16 बॉल में अठारह रन देके एक बार आउट किया, जॉर्डन ने तीन बॉल में दो रन देके एक बार ही आउट कर दिया। तो इनके स्टैट्स ऐसा कोई सॉलिड मेरे को लग नहीं रहे। फिलहाल मैं इनको अपनी फैंटेसी टीम अवॉइड करके चलूंगा। अगर आपको फैंटेसी टीम में एक बार इसको ट्राई भी करना है तो मैं यही सलाह दूंगा कि इसकी टीम अगर चेस करे तो ट्राई कर लेना, अदरवाइज टीम में ट्राई मत करना। बाकी इसके खेलने के चांस ही कम है। बेन डकेट की बात करें, पिछले मैच में मारे भाई ने इक्कीस रन, साल दो हज़ार चौबीस में दो मैच में साठ रन तीस की औसत है। अपोनेंट टीम के सामने पांच मैच में सत्ताईस रन पच्चीस की औसत है। इस वेन्यू पे बीस मैच में चार सौ छियानवे रन इकतीस की औसत है। ओवरऑल देखा जाए तो बेन डकेट की परफॉर्मेंस वेन्यू पे ठीक रही है और रिसेंटली भी ठीक है। थोड़ा सा अपोनेंट टीम के सामने पच्चीस की औसत है, तो एक बार फिर से आप इनसे एक्सपेक्टेशन रख सकते हैं पच्चीस तीस रन की। सामने बात करें तो डैनी ने सत्रह में छत्तीस रन देके दो बार, और डैनी एक ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाज है। जॉर्डन ने चौदह बॉल में बारह रन देके इसको दो बार ही आउट कर दिया, ठीक है। तो आप चाहो तो इस मैच में ले सकते हो बेन डकेट को, चाहे पारी कोई भी हो, ये आपका डिफेंसिव प्लेयर है मेगा लीग में। लियाम की बात की जाए तो फिलहाल भाई बल्ले के साथ तो खास है नहीं, पिछले मैच में इसने मारे तीस रन, ठीक है। अब इसको दिक्कत होती है ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाजों के सामने, क्योंकि ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाज ने साल दो हज़ार चौबीस में साठ बॉल में छियालीस स्कोर करने दिया, दो बार आउट कर दिया। सामने बात करें तो ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाज है डैनी, जो कि 16 बॉल में इसको 10 करने दिया, फिलहाल आउट नहीं कर पाया। तो अब लियाम ये मैच में रन मारेगा नहीं मारेगा ये डिपेंड करता है अपोनेंट टीम के कप्तान पे, क्या सही टाइम पे इस जगह वो इस मैच में डैनी का इस्तेमाल करेगा। अगर करता है तो मैं, मैं भी हो सकता है कि लियाम उतना परफॉर्म ना कर पाए। बाकी टाइमल मिल्स के सामने उनतीस में अड़तीस मारा, दो बार आउट है। जॉर्डन के सामने छत्तीस में तिरपन मारा, एक बार आउट है। साल दो हज़ार चौबीस में बल्ले से खास परफॉर्मेंस है नहीं, जहां चौंतीस मैच में चार सौ पचास रन है, अठारह पॉइंट पिचहत्तर की बल्लेबाजी औसत है। चौंतीस मैच में सोलह बल्लेबाजों का आउट किया है। और दी हंड्रेड में आपने देखा है टीम इनसे गेंदबाजी कम करा रही है। एसओबी की टीम के सामने इसका बल्ला चलता है। चार मैच में 160 रन तिरपन की औसत, एक बल्लेबाज का आउट किया। हालांकि वेन्यू पे फिर से वही कहानी, 22 मैच में 318, 18.70 की औसत है और 22 मैच में सिर्फ आठ बल्लेबाजों का आउट किया। तो इस मैच में अगर बीपीएच की टीम कम गेंदबाजों के साथ खेलते हो और कहीं भी आपको ऐसा नजर आता है कि इस मैच में लियाम को पांच से ज्यादा बॉल करने को मौका मिलेगा, तो लियाम को फिर आपने फैंटेसी टीम में छोड़ना नहीं है। और लियाम को अगर आपको लगता है बल्लेबाजी करने के साथ गेंदबाजी का मौका इस मैच में मिलने वाला है तो फिर आप फैंटेसी टीम में कप्तान वाइस कप्तान कर सकते हैं। मोइन अली की बात करें, साल दो हज़ार चौबीस दी में खेले तीन मैच और तीनों ही मैच में एक बार भी डबल डिजिट में स्कोर नहीं किया। अब यहाँ पे देखो चौवालीस मैच में छह सौ बावन, साल दो हज़ार चौबीस में चौबीस पॉइंट चौदह की बल्लेबाजी औसत है। अपोनेंट टीम के सामने चार मैच में चौवन तेरह पॉइंट पांच जीरो की औसत है और चार मैच में दो बल्लेबाजों का आउट किया, यानी अपोजिशन टीम के सामने अच्छा नहीं है। वेन्यू की बात करें तैंतीस मैच में एक हजार तेरह रन बत्तीस पॉइंट छह छह सात की औसत है और तैंतीस मैच में तीस बल्लेबाजों का आउट किया। मोइन अली का ये ध्यान रखना, गेंदबाजी के बलबूते आप इसको फैंटेसी टीम में ले रहे हो तो एक बार टॉस से पहले ये जरूर देखना कि सामने वाली जो टीम है उनकी टीम में क्या लेफ्ट हैंड बल्लेबाज है। अगर अपोनेंट टीम में लेफ्ट हैंड बल्लेबाज ज्यादा होंगे तो ही मोइन अली गेंदबाजी करने वाला है, अगर सामने वाली टीम में राइट हैंड बल्लेबाज ज्यादा है तो मोइन अली गेंदबाजी कम करेगा, ठीक है। तो टॉस के बाद देख लेना, राइट हैंड बल्लेबाज अपोनेंट टीम में है तो मोइन अली के गेंदबाजी करने के चांस कम होंगे। बाकी टाइमल मिल्स ने बारह बॉल में आठ रन देके इसको एक बार आउट कर रखा है और बाकी जो कोई गेंदबाज एसओबी की टीम है उनके सामने परफॉर्मेंस इसकी ठीक रही है। आगे चलते हैं, डैन मूसली आ गया, ठीक है। अब डैन ने भाई पिछले मैच में तीन विकेट निकाल लिए थे और इसको तीनों ही विकेट मिले थे नब्बे से सौ के बीच गेंदबाजी करते हुए, ठीक है। तो मे भी हो सकता है एसओबी की टीम, इनकी टीम बीपीएच की टीम एक बार फिर इसको गेंदबाजी में इस्तेमाल कर ले, कुछ कह नहीं सकते। मैं आपको बस इतना कहूंगा, मोइन अली और डैन इन दोनों में आपने किसी एक खिलाड़ी को फैंटेसी टीम में लेना है, दोनों को एक साथ मत लेना। साल दो हज़ार चौबीस में बीस मैच में चार सौ पचास रन है, छब्बीस की औसत है, बीस मैच में उन्नीस बल्लेबाजों का आउट किया, ठीक है। अपोनेंट टीम के सामने ग्यारह रन मारे, एक बल्लेबाज का आउट किया। इस रन पे बाईस मैच में पांच सौ अट्ठानवे मारे, इकतीस पॉइंट चार सात की औसत है और बाईस मैच में छब्बीस बल्लेबाजों का आउट कर चुका है। थोड़ा सा इसने बल्लेबाजी में अच्छा करना है तो लेफ्ट आर्म तेज गेंदबाज के सामने संभाल के खेलना है। और मैं इसलिए कह रहा हूं मोइन अली और डैन दोनों को एक साथ फैंटेसी टीम में मत लेना, क्योंकि रिसेंटली कुछ मैचेस में देखा गया कि मोइन अली बल्लेबाजी के अंदर डैन को खुद से पहले प्रमोशन कराता है और खुद से पहले गेंदबाजी में डैन को इस्तेमाल करता है, ठीक है। तो मोइन अली खुद से ज्यादा डैन को इस्तेमाल कर रहा है, तो मैं ये कह रहा था कि डैन टीम में तो मोइन अली अंडर यूज होगा, मोइन अली अगर ज्यादा यूज होगा तो डैन अंडर यूज होगा, इसलिए आपको दोनों में से किसी एक कोई फैंटेसी टीम में मेरे हिसाब से लेना चाहिए। बेथेल की बात करें तो जबरदस्त परफॉर्मेंस साल दो हज़ार चौबीस में बल्ले के साथ है। आप देखिए तैंतालीस, छियालीस नोट आउट और बाईस है। साल दो हज़ार चौबीस में वैसे भी सत्रह मैच में चार सौ सड़सठ मार चुका है, बयालीस पॉइंट चार पांच की औसत है। सत्रह मैच में पार्ट टाइम गेंदबाजी करके छह बल्लेबाजों को आउट किया। हालांकि इसके गेंदबाजी करने के चांस मेरे को कम लग रहे हैं। अपोनेंट टीम से एक मैच खेला, वहां जीरो रन किए थे। वेन्यू पे सोलह मैच में दो सौ उनतालीस रन, अठारह पॉइंट तीन आठ की औसत और पांच बल्लेबाजों को निपटाया, ठीक है। तो मेगा लीग की फैंटेसी टीम में लेना है और जब मेगा लीग की फैंटेसी टीम में इस खिलाड़ी को लेते हैं तो एक बात ध्यान रखना, ये बल्लेबाजी के साथ अच्छा परफॉर्म कर रहा है और बल्लेबाजी में अच्छा परफॉर्म तभी कर पाएगा जब इसको बल्लेबाजी का मौका मिलेगा, क्योंकि आपने देखे पिछले तीन मैच तीन मैच में मोइन अली डबल डिजिट में स्कोर नहीं कर पाया, साथ ही में इनकी टीम का जो ओपनिंग बल्लेबाज है वो भी डबल डिजिट में स्कोर नहीं कर पाया। अगर इनकी टीम के ओपनिंग बल्लेबाज आज इस मैच में चलते हैं, फिर नीचे मोइन अली भी बल्लेबाजी में चल गया तो सौ बॉल का तो मैच है, फिर इसको बल्लेबाज में ज्यादा मौका मिलेगा नहीं, ज्यादा मौका मिलेगा नहीं तो कॉन्ट्रीब्यूट ज्यादा कर नहीं पाएगा। तो आपको समझना है, इसे फैंटेसी टीम में लेना है तो ऊपर से कौन से बल्लेबाज को अपनी टीम से बाहर करना है।
आपको ही समझ आ गया इनकी टीम का कौन सा प्लेयर कौन से पारी में कब कैसे क्यों परफॉर्म कर सकता है। अब ये देख लो जो अपोनेंट टीम है उनकी टीम के कप्तान कब कैसे किन गेंदबाजों को इस्तेमाल कर सकते हैं। अपोनेंट टीम में कम, एक कमजोरी जो मेरे को लगती है वो कमजोरी ये है कि उनकी टीम के पास प्रॉपर ऑफ ब्रेक गेंदबाज नहीं है, क्योंकि जो सामने बीपीएच की टीम है, बीपीएच की टीम में बहुत सारे लेफ्ट हैंड बल्लेबाज हैं। अब लेफ्ट हैंड बल्लेबाजों के सामने आप ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाज को गेंदबाजी तो करवा नहीं सकते, आपको चाहिए मैचअप के लिए ऑफ ब्रेक गेंदबाज। तो मेरे को लगता है इस मैच में एसओबी की टीम के एक ऑफ ब्रेक गेंदबाज की कमी जरूर करेगी, ठीक है। अब देखो अकील हुसैन एक ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाज हो गया, ब्रिक्स दूसरा हो गया और कोल्स तीसरा हो गया। अभी आपने देखा होगा कि एसओबी की टीम ने तीन मैच खेले, तीन में से पिछले मैच में कोल्स जो है एक भी और गेंदबाजी नहीं करवाई। क्यों नहीं करवाई? क्योंकि वे पिछले मैच में इनकी टीम ब्रिक्स के साथ खेली, अकील के साथ खेली। ऑलरेडी इनकी टीम के पास दो ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाज है। अब टीम एक मैच में तीन ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाज को कैसे यूज कर सकती है खुद भी आप सोचिए, तो आपको यही पता चलेगा भाई नहीं कर सकती। तो ये रीजन था कोल्स को पिछले मैच में गेंदबाजी नहीं मिली। अगर इस मैच में ब्रिक्स के प्लेस से वापस से जोफ्रा आर्चर अंदर आते हैं तो मे भी हो सकता है कोल्स को कुछ पार्ट टाइम ओवर गेंदबाजी करने को मिल जाए, अदरवाइज फिर एक्सपेक्टेशन ना रखें। अगर आप डेथ की बात करेंगे, टाइमर मिल्स और क्रिस जॉर्डन आपको गेंदबाजी करते हुए यहाँ पे नजर आ सकते हैं, ठीक है। इनकी टीम पहले गेंदबाजी करती है तो जॉर्डन और टाइमर मिल्स को आपने फैंटेसी टीम में जरूर रखना है। साउदर्न की टीम की बात करें तो पिछले मैच के अंदर जोफ्रा आर्चर खेलते हुए आपको नजर नहीं आए थे, क्योंकि ईसीबी ने उनको आराम करने की सलाह दी थी। अगर ईसीबी ने कहा है भाई ठीक है अब आप जाके खेल सकते हैं, तो जोफ्रा आर्चर आपको खेलते हुए नजर आ सकते हैं इस मैच में। किसके प्लेस पे? ब्रिक्स के प्लेस पे, क्योंकि ऑलरेडी इनकी टीम के पास बहुत सारे ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाज है, सामने लेफ्ट हैंड बल्लेबाज है। अगर ब्रिक्स खेला भी तो मेरे को लगता है अंडर यूज ये मैच में जाने वाला, ठीक है। तो ब्रिक्स के प्लेस पे जोफ्रा खेल सकता है। बाकी बैटिंग में बात करें तो एलेक्स के प्लेस पे इनकी टीम जाए तो आंद्रे फ्लेचर को खिला सकते हैं वो टीम के साथ है, क्योंकि फ्लेचर को टीम ने फिन एलन के रिप्लेसमेंट के तौर पे अपने साथ जोड़ा है। अगर वो पूरी तरह फिट है तो एलेक्स के प्लेस पे खेल सकता है। बाकी इनकी टीम में कोई भी चेंजेस होते हुए आपको नजर नहीं आएंगे, सेम उसी इलेवन के साथ खेलने वाली जो पिछले मैच में खेली थी। दो दो चेंज मैंने आपको बताई वही हो सकते हैं, ठीक है। अब बैटिंग में बात करें एलेक्स की, तो एलेक्स को तीन में से दो मैच में स्टार्ट अच्छा मिला है, लेकिन अच्छे स्टार्ट को बड़ी पारी में कन्वर्ट नहीं कर पाया। इस साल 16 मैच में दो सौ अट्ठासी, 18 की औसत, जो कि कोई खास नहीं है। अपोनेंट टीम के सामने तीन मैच में पिचहत्तर, पच्चीस की औसत कोई खास नहीं है। इस वेन्यू पे इकतीस मैच में पांच सौ सड़सठ, उन्नीस पॉइंट पांच पांच की औसत है, जो कि कोई खास नहीं है, ठीक है। अब ऑफ ब्रेक गेंदबाजों के सामने 19 में 19 का दोबारा आउट हुआ है, मिलने के सामने छह बॉल में दो रन करके एक बार ही आउट हो गया, ठीक है। तो फिलहाल मैं एलेक्स को फैंटेसी टीम में प्रेफरेंस वैसे भी नहीं दे रहा हूं। विंस की बात करें तो मैंने कहा था भाई वीडियो के टाइटल में, वीडियो के थंबनेल में कि, कि विंस के आज फ्लॉप होने वाला है, तो ध्यान से देखना। तीन मैच खेले, तीनों में अच्छा स्टार्ट मिला, तीन में से एक बार अच्छे स्टार्ट को बड़ी पारी में कन्वर्ट किया। अगर आप देखते हैं साल 2024 में 28.55 की बल्लेबाजी औसत है, अपोनेंट टीम के सामने 24.75 किया है और इस वेन्यू पे 28.63 किया है। यानी एक बार फिर आप एक्सपेक्टेशन ये तो रख सकते हैं कि विंस को एक अच्छा स्टार्ट मिल सकता है, लेकिन साथ में अपने को देखने का पड़ेगा कि विंस जिस वक्त बल्लेबाजी करेगा सामने गेंदबाजी कौन करेगा। तो भाई देखो मिलने ने 26 ओवर में 13 रन देके दोबारा आउट कर दिया, तो ये एक इंपॉर्टेंट गेंदबाज होने वाला है बीपीएच की टीम की ओर से, जिसने काफी तंग किया, चाहे वो विंस हो चाहे वो एलेक्स डेविस हो। टीम साउदी के सामने चलो फिर भी ठीक है। फिर शीन एबेट आ गया, शोन एबेट ने 23 ओवर में 26 रन देके दोबारा आउट कर दिया। अगर आप बेनी की बात करेंगे 36 बॉल में 43 रन देके दोबारा आउट किया है। मोइन अली ने 30 में 50 रन देके दोबारा आउट किया। तो हम ये कह सकते हैं बेनी और मोइन अली के सामने आउट होने से पहले विंस ने रन मारे, लेकिन शोन एबेट एडम मिलने ने रन स्कोर करने से पहले विंस को आउट कर दिया। तो विंस के लिए ये मैच में जो दो गेंदबाज बड़ा खतरा बनेंगे, एक तो शोन एबेट है, एक एडम मिलने है। अगर आपने फैंटेसी टीम में मिलने शोन एबेट को कप्तान वाइस कप्तान किया तो मैं आपको सलाह दूंगा विंस को फैंटेसी टीम से बाहर रखना, क्योंकि आप इनको कप्तान वाइस कप्तान करोगे आपकी सोच होगी इन दोनों को फैंटेसी फैंटेसी के फील्ड में आज इस मैच में विकेट मिले, इनको विकेट मिलने चाहिए, तो विंस का आउट होना जरूरी है। अगर विंस आउट नहीं होगा तो इन गेंदबाज को विकेट ज्यादा मिल नहीं पाएंगे, तो आपकी फैंटेसी टीम ऐसा कप्तान वाइस कप्तान ये फ्लॉप हो जाएंगे, ठीक है। तो स्मॉल लीग में अगर आप हेड टू हेड खेल रहे हैं तो सेफ्टी रीजन की वजह से विंस को ले सकते हैं। अगर थोड़ा हटके सोच रहे हैं इस मैच में तो आप ड्रॉप भी कर सकते हैं, लेकिन कप्तान वाइस कप्तान करने की सलाह विंस को ये मैच में आपको बिल्कुल नहीं दूंगा। डुप्लोई की बात करें, तीन में से दो मैच में अच्छा स्टार्ट मिला, फिलहाल बड़ी पार में कन्वर्ट नहीं किया है। साल 2024 में 27 मैच में छह सौ पचानवे रन, 30 के बल्लेबाजी औसत है। अपोनेंट टीम के सामने दो मैच में 16 है, वेन्यू पे सात मैच में दो सौ बयालीस रन है, 40 की औसत है। तो स्टैट्स देखें तो डुप्लोई के स्टैट्स काफी जबरदस्त है। अपनी मेगा लीग की फैंटेसी टीम है, ऐसा डिफरेंशियल पर आप चाहें तो इनको ले सकते हैं। जो मेरे भाई मेगा लीग में विंस को ड्रॉप कर रहे हैं वो विंस के प्लेस पे चाहें तो डुप्लोई को ले सकते हैं। स्मॉल लीग की टीम में रिस्क भरा फैसला हो सकता है। सपोज कर लो विंस ने पच्चीस रन मार दिया और डुप्लोई जीरो पे आउट हो गया, तो स्मॉल लीग के अंदर रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो आपका काफी कम है, लेकिन मेगा लीग में रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो आपको काफी हाई मिलता है, तो इसके चलते आप ऐसे खिलाड़ी पे फैंटेसी टीम में वहां पे रिस्क ले सकते हो। फिर अगर हम बात करें जेम्स कोल की, अगर इनकी टीम दो ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाजों के साथ वापस खेलती है तो इसके गेंदबाज में कंट्रीब्यूट करने के चांस कम है। अगर इनकी टीम गेंदबाजी डिपार्टमेंट में एक ही ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाजी के साथ खेलती है तो हो सकता है इससे पार्ट टाइम गेंदबाजी करने का मौका मिले। साल 2024 में 17 मैच में तीन सौ इक्यावन मारे, इकतीस की औसत है, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि 17 मैच में 18 बल्लेबाज को आउट किया। अब बल्लेबाज को तो तब आउट कर पाएगा ना जब इसको गेंदबाजी मिलेगी, और मैंने आपको बता दिया इसको गेंदबाजी कब मिलने वाले, कैसे आपको पता चलेगा। लोरी वांस की बात की जाए तो भाई ये करता है फिनिशर का रोल प्ले। अगर आप देखते हैं तीनों ही मैच में बल्लेबाजी मिली है, लेकिन तीन मैच में एक बार सिर्फ इसने 25 रन मारे। इसकी सबसे बड़ी दिक्कत है कि लेग स्पिन गेंदबाजों के सामने बड़ा शॉट खेलने के चक्कर में आउट होता है, जहां पैंसठ बॉल में आप देख सकते हैं सड़सठ करके दो बार आउट हो गया।
सामने बात करें तो लियाम एक ऐसा गेंदबाज है जो कि लेग स्पिन डाल सकता है। इनके सामने 11 बॉल में इसने 20 मारा, एक बार आउट हो गया। बेनी के सामने सैंतीस में चौवालीस मारा, तीन बार आउट हुआ है। मिलने के सामने इक्कीस में चौबीस मारा, एक बार आउट हुआ है। और मिलने तो एक ऐसा गेंदबाज है, अगर भाई आप एसओबी की टीम के ऊपर से लेकर नीचे तक के बल्लेबाज को देखते हैं तो जब भी उसने इनके टीम के किसी भी बल्लेबाज के सामने गेंदबाजी की है तो आपको यही पता चलना है कि मिलने का जो पलड़ा है भारी है। मिलने को इस मैच में विकेट मिले ना मिले उससे आपको मतलब नहीं रखना है, आपको मिलने को फैंटेसी टीम में इस मैच में जरूर ट्राई करना है। कायरन पोलार्ड की बात करें तो कायरन पोलार्ड को बहुत सारे भाई मेरे आज इस मैच में अंडर एस्टिमेट करने वाले हैं। एक बात बताता चलूं, एसओबी की टीम ने तीन मैच खेले, तीन में से पोलार्ड ने दो खेले, दो में से पोलार्ड को एक बार बल्लेबाजी मिली और जब पोलार्ड को बल्लेबाजी मिली पोलार्ड ने उस मैच में सैंतीस रन मार दिए थे। तो मैं आपको ये कह रहा हूं, अगर पोलार्ड को as a differential player fantasy team में लेना चाहते हैं तो अगर इस मैच में एसओबी की टीम पहले बल्लेबाजी करती तो ट्राई कर सकते हैं। चेस में हालांकि मेरे को लगता है इसकी परफॉर्मेंस करने के चांस थोड़े कम हो जाएंगे, लेकिन पहली पारी में अगर इसको बल्लेबाजी मिल जाए तो आराम से आपको तीस पैंतीस रन की कॉन्ट्रीब्यूशन करके दे सकता है। आप देखो ना, साल 2024 में 32 मैच में 610 मारे, बहुत सारे मैच ऐसे हुए होंगे जब इसको बल्लेबाजी नहीं मिली। आप इनकी औसत देखते हैं 33.88 की है। हालांकि इस पे दो मैच में पोलार्ड ने सिर्फ 9 रन मारे, 4.50 की औसत है और दो मैच में दो बल्लेबाजों का आउट किया। अगर बात की जाए तो बेनी ने 10 बॉल में 12 रन देके एक बार और टीम सऊदी के सामने तो फिलहाल इसने रन मारे। तो बेनी एक ऐसा गेंदबाज है जो मे भी हो सकता है चेंज ऑफ पेस का यूज करके पोलार्ड को फंसा ले, अदरवाइज पोलार्ड की टीम पहले बल्लेबाजी करती है तो पोलार्ड की बल्लेबाजी में कोई भी दिक्कत मेरे को नजर नहीं आ रही है। सारे स्टैट्स आपके सामने स्क्रीन पर आप बड़े आराम से देख सकते हैं। अब ये आपके गेंदबाज आ जाते हैं कि भाई इस मैच में टीम सऊदी है, मिलने है, शीन एबेट है, इन सबका कैसे टीम के कप्तान मोइन अली इस्तेमाल करने वाले, ठीक है। तो एडम मिलने का ध्यान रखना, ये पावर प्ले में भी गेंदबाजी कर सकता है, डेथ में भी कर सकता है। टीम सऊदी पावर प्ले में भी कर सकता है, डेथ में भी कर सकता है। शीन एबेट जो है ये गेम के पहले फेज में ज्यादा गेंदबाजी करेगा, सेकंड में कम करेगा। बिनी पावर प्ले के बाद गेंदबाजी करेगा, लियाम शर्त पड़ी पावर प्ले के बाद, मोइन अली शर्त पड़ी पावर प्ले के बाद और मूसली की बात करें शर्त पड़ी तो पावर प्ले के बाद ही गेंदबाजी करने वाला है। तो आपको क्लियर हो गया कौन सा गेंदबाज कब कैसे क्यों गेंदबाजी करवा सकता है और साथ में आपको पता चल गया कि जिस वक्त जो बल्लेबाज बल्लेबाजी करेगा उसके सामने कौन से गेंदबाज की गेंदबाजी करने के कितने परसेंट चांस है, ठीक है। सारी इंफॉर्मेशन दिमाग में सेट है तो अब टॉस के बाद बेहतर से बेहतर टीम बना के आपने तैयार करनी है। कैसे, जो इन्फॉर्मेशन मैंने इस वीडियो में शेयर किया, सिंपली आपने इस इन्फॉर्मेशन को एग्जीक्यूट करना है, अपनी सोलिड टीम बनाने हैं, उसके बाद इस मैच में आप निश्चित तौर पर अच्छा परफॉर्म कर पाएंगे, ये मैं आपको पहले ही बता रहा हूँ। बाकी टॉस के बाद इस मैच को लेकर जो मेरी फाइनल टीम होगी मैं आपको telegram channel में शेयर कर ही दूंगा, आपने ज्वाइन नहीं किया आप ज्वाइन कर लेना। तो बात करें कीपर बल्लेबाज, फिलहाल मैं फ्लेचर को लेकर चल रहा हूं। अगर फ्लेचर ही मैच में नहीं खेलता और इस मैच में जैमी स्मिथ खेलता तो फ्लेचर के प्लेस में मैं जैमी स्मिथ को लूंगा। बैटिंग में विंस अपने पास है, लियाम है, आप चाहें तो विंस और लियाम दोनों को फैंटेसी टीम में ड्रॉप कर सकते हैं और कुछ दूसरे बल्लेबाज को फैंटेसी टीम में ट्राई कर सकते हैं। जरूरी नहीं है कि आपको इस मैच में विंस और लियाम को ही लेना है, क्योंकि मैं आपको बता चुका हूं पुली के जो स्टैट्स है काफी जबरदस्त रहे हैं। आप डुप्लोई को फैंटेसी टीम में ट्राई कर सकते हैं इन दोनों के प्लेस पे, ठीक है। फिर कीपर बल्लेबाज जैमी स्मिथ को शामिल कर सकते हैं। ऑलराउंडर में आपको मेरी फैंटेसी टीम में जॉर्डन, बेनी, ओवरटन और मूसली ये नजर आने वाले हैं। तो मेरी फैंटेसी टीम में टॉस से पहले कप्तान जॉर्डन है, वाइस कप्तान मूसली है। टॉस बाद कोई भी चेंज होगा अपडेट टेलीग्राम में आपको शेयर कर दूंगा, ठीक है। नीचे गेंदबाज में बात करें, टिम साउदी, शीन एबेट है, टाइमल मिल्स है, एडम मिलने है। एडम मिलने का मैंने आपको बताया परफॉर्मेंस अच्छी रही है। अगर आप बात करोगे एसओबी की टीम के बल्लेबाजों के सामने तो टीम पहले गेंदबाजी करे चाहे चेस में गेंदबाजी करे, मिलने पे तो इस टी ट्वेंटी इस मैच के अंदर मैं कोई फालतू का रिस्क लेने वाला नहीं हूं, ठीक है। तो मेरा फैंटेसी टीम बनके तैयार, कप्तान जॉर्डन हो गया, वाइस कप्तान मूसली हो गया। ध्यान रखना ओवरटन को काफी लोग अंडर एस्टिमेट कर रहे हैं, लेकिन अब तक खेले दी हंड्रेड के जितने मैचेस है हर एक मैच में इकोनॉमिकल गेंदबाजी की है, नई बॉल से अपोनेंट टीम के बल्लेबाज पे प्रेशर क्रिएट किया है और बड़े आराम से दो से तीन बल्लेबाज को आउट कर लिया। तो ओवरटन इस मैच में एक बार फिर टाइट लाइन लाइन से गेंदबाजी कर सकता है। अपोनेंट टीम इनके सामने बड़ा शॉट खेलने का ट्राई करे तो इनको इक्के दुक्के विकेट फिर से मिल सकते हैं, ठीक है। बाकी अब एक चीज मैंने क्लियर की थी, जो बीपीएच की टीम है, याद रखना जब भी फैंटेसी टीम बनाओगे इनकी टीम में बहुत सारे लेफ्ट बल्लेबाज, मोइन अली, मूसली, बेथेल, फिर यहाँ पे आपको बैंड लगे, ठीक है। लेकिन दिक्कत क्या है कि एसओबी की टीम के पास ऑफ ब्रेक गेंदबाज नहीं है। अब ये ध्यान रखना कि इनकी टीम के पास बहुत सारे राइट हैंड बल्लेबाज है, लेकिन दिक्कत क्या है कि उनकी टीम के पास एक ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाज नहीं है। और इसलिए मैं कह रहा था राइट हैंड बल्लेबाजों के सामने मोइन अली और मूसली दोनों मिलकर ज्यादा गेंदबाजी कर जाए, इस बात के चांस काफी कम है। तो मोइन अली और मूसली का आप ये थोड़ा सा ध्यान रखना। तो भाई ये मैच की वीडियो अपनी होती है कंप्लीट। अब मैं आपसे बात करूंगा मैच नंबर 14 के बारे में। मैच नंबर 14 है आपका ट्रेंट और वेल्स फायर की टीम के बीच। ये ध्यान रखना, अभी तक तो मैच रात में 11 बजे हो रहे थे, ये मैच आपका 10:30 बजे होगा, खेला जाएगा नोटिंघम में, ठीक है। अब आगे चलते हैं। तो भाई अगर आप इस मैच में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, REAL11 एक बेस्ट ऐप आपके लिए हो सकती है, जहां पे टीडीएस और जीएसटी आपको पे नहीं करना। ऐप का कहना है कि अपने प्रॉफिट से आपका टीडीएस और जीएसटी पे करेगा। डाउनलोड नहीं किया आप डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। अब वेन्यू की बात की जाए तो इस वेन्यू पे ऑलरेडी भाई अभी एक मैच हुआ था, पहले बैटिंग वाली टीम ने मैच विन किया है। टोटल इस वेन्यू पे तेरह मैच हो चुके हैं, जहां पे आठ बार पहले बल्लेबाजी वाली टीम ने तो पांच बार गेंदबाजी वाली टीम ने मैच को विन किया, यानी पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम का पलड़ा इस वेन्यू पे थोड़ा सा भारी है। बाकी दी हंड्रेड में जो ट्रेंड हमने देखा है अब तक खेले गए बारह मैच के अंदर कि भाई गेंदबाज ज्यादा फैंटेसी पॉइंट दिला रहे हैं कंपेयर में बल्लेबाजों के, सेम ट्रेंड इस वेन्यू पे मौजूद है। आप देखिए पिछले खेले गए चार पांच मैच के अंदर गेंदबाजों ने बल्लेबाज को आउट करके एक हजार छह सौ पचास फैंटेसी पॉइंट आपको दिए, तो बल्लेबाज आपको बल्ले के साथ रन मार के सिर्फ एक हजार तीन सौ अट्ठावन फैंटेसी पॉइंट दे पाए। टोटल डिफरेंस की बात करें दो सौ बानवे, तो एक बार फिर से गेंदबाजों का वर्चस्व में भी हो सकता है आपको इस मैच में दिखाई दे। बाकी औसत की बात करें तो तेज गेंदबाज ने उनचास बल्लेबाजों का आउट किया, बीस के बल्लेबाजी बीस के गेंदबाजी औसत के साथ। स्पिन गेंदबाज ने इस महीने पे सत्रह बल्लेबाज का आउट किया चौबीस पॉइंट सात जीरो की औसत के साथ। और मैंने आपको एक बात कह रखी है, पच्चीस से नीचे जब गेंदबाजों का औसत हो तो समझ लेना कि गेंदबाज अच्छा करते हैं, पच्चीस के ऊपर औसत हो तो समझ लेना बल्लेबाज अच्छा करते हैं। तो इस वेन्यू के ऊपर स्पिन गेंदबाज का लगभग 25 के पास है, लेकिन तेज गेंदबाजों का 20 के पास है। तो ये कह सकते हैं कि इस वेन्यू पे स्पिन गेंदबाज के कंपेयर में तेज गेंदबाज कहीं ज्यादा बेहतर गेंदबाजी करवा सकते हैं। ग्राउंड डायमेंशन की बात करें तो आप देख सकते हैं स्क्वायर बाउंड्री चौसठ चौसठ, सामने बहत्तर और चौसठ मीटर आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। तो ये आप वीडियो को पोस्ट करके स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। प्लेइंग इलेवन की बात की जाए तो भाई प्लेइंग इलेवन की इनकी टीम सेम वही टीम के साथ इस मैच में उतर सकती है जो पिछले मैच में उतरी थी, कोई चेंजेस की मेरे को गुंजाइश नजर नहीं आती। अब इनकी टीम की बात करते हैं टॉम बेंटन की। विंस का हम जान चुके हैं, बेंटन का आप देख सकते हैं। विली ने 16 बॉल में 16 देके एक बार आउट किया, राउफ ने 5 बॉल में 9 रन देके एक बार आउट किया, पेन ने चौबीस चौंतीस बॉल में अड़तीस रन देके दो बार आउट किया और फिलिप्स ने दो बॉल में चार रन देके एक बार आउट किया। फिलहाल अपन कह नहीं सकते कि फिलिप्स को इस मैच में गेंदबाजी मिलेगी, लेकिन पेन हो गया, राउफ हो गया, विली, इन सबको तो गेंदबाजी मिलने वाली है। और इस मैच में मैं आपको ये कहूंगा, अगर पहले बल्लेबाजी करती है बेंटन की टीम तो आप इसको फैंटेसी टीम में रखना, लेकिन चेस करेंगे तो आप इसको फैंटेसी टीम में जो है बाहर भी रख सकते हैं, क्योंकि इस साल खेल के तीन मैच में चेस में ही जल्दी आउट है। पहले पर में पैंतालीस छियासठ मारे हैं। अगर आप थोड़ा सा रिस्क लेने वाले बंदे हैं, आप रिस्क अफोर्ड कर सकते हैं, तो पहले पर में भी ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हैं। बस ध्यान ये रखना कि इन सब गेंदबाज को फिर आपने फैंटेसी टीम में लेना है। वैसे बेंटन की बात की जाए, साल दो हजार चौबीस से परफॉर्मेंस जबरदस्त है। बाईस मैच में सात सौ तिरपन रन, उनतालीस के औसत। अपोनेंट टीम के साथ एकमात्र मैच में जीरो पे आउट हुआ था। इस वेन्यू में परफॉर्मेंस अच्छी नहीं है, तीन मैच में सोलह मारे, पांच की बल्लेबाजी औसत है, ठीक है। तो ये सारे पॉइंट देख के अब आपको पता चल गया बेंटन के साथ क्या करना है और बेंटन के साथ क्या करना है, ये इस बात पे डिपेंड करता है इस मैच में कौन से टाइप की आप लीग ज्वाइन कर रहे हैं। सपोज करें हेड टू हेड खेल रहे हैं तो आप सिंपली क्या करेंगे, बेंटन को टीम में ले सकते हैं, लेकिन फैंटेसी टीम में कप्तान और कप्तान नहीं करेंगे। आप सपोज करते हैं इस मैच में चार मेंबर वाली लीग आप खेल रहे हैं, तो चार मेंबर वाली लीग के अंदर आप बेंटन को फैंटेसी टीम में ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हैं, क्योंकि वहां पे आपका रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो काफी हाई है, ठीक है। तो ये चीज आपने देखनी है कौन से टाइप के लीग खेल रहे हो, उसके बेस से फैंटेसी टीम में खिलाड़ियों को चूज करना है। एलेक्स की बात करें, मैंने पहले भी आपको कहा कि जब भी मैच नोटिंघम में होगा मैं एलेक्स को फैंटेसी टीम में ड्रॉप नहीं करूंगा, भले मर्जी है जीरो पे आउट क्यों ना आ जाए। अब आप देखिए पिछले मैच में इसने अड़तीस रन बल्ले के साथ मारे, ड्रीम टीम में जगह बनाई है। अगर आप साल दो हज़ार चौबीस देखते हैं तो एवरेज से परफॉर्मेंस है छब्बीस की औसत, अपोनेंट टीम के सामने बाईस की औसत और इस वेन्यू पे एक सौ सात मैच में तीन हजार एक सौ पंद्रह रन है, इकतीस पॉइंट सात आठ की औसत है। तो इस वेन्यू पे जो एलेक्स है काफी क्रिकेट खेल चुका है, इस वेन्यू के कोने कोने से अच्छी तरह वाकिफ है, तो भाई इस वेन्यू पे इसकी परफॉर्मेंस आनी चाहिए। हालांकि इसको जो गेंदबाज तंग कर सकते हैं उसमें सबसे पहले नाम आएगा विली का, जो चौसठ बॉल में छियासी रन देके सात बार इसको आउट कर चुका है। तो एलेक्स को ये मैच में अगर अच्छा परफॉर्म करना है तो सबसे पहले फिली को तो भाई रिस्पेक्ट देनी पड़ेगी। राउफ ने अठारह में बीस रन देके एक बार और पेन ने सत्रह में सत्ताईस देके एक बार आउट किया। तो इस मैच में अगर ट्रेंट के बल्लेबाज से कोलैप्स करते तो इन तीन तेज गेंदबाज का बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल होने वाला है। एक का नाम फिली, दूसरे का राउफ और तीसरे का पेन, ठीक है। अगर बात करें जोई रूट की, तो जोई रूट आपने पिछले मैच में देखा है गेंदबाजी करवा रहा था, क्योंकि सामने जो टीम थी वहां पे बहुत सारे लेफ्ट हैंड बल्लेबाज थे। आज जो सामने टीम है उसमें राइट हैंड बल्लेबाज ज्यादा होंगे, लेफ्ट हैंड कम है, तो मेरे को लगता है जो रूट के गेंदबाजी करने के चांस कम है। बल्लेबाजी की बात करें तो अपोनेंट टीम के पास कोई ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाज हो और कप्तान सही टाइम पे उसका इस्तेमाल कर ले तो परफॉर्मेंस करने के चांस कम रहेंगे। बाकी अपोनेंट टीम के पास जो गेंदबाज हैं उनके सामने टी ट्वेंटी फॉर्मेट में खेला नहीं है ज्यादा। साल दो हज़ार चौबीस में बत्तीस की औसत है, वेन्यू पे एक मैच में चौदह मारे हैं, माफ करना अपोनेंट टीम के सामने एक मैच में चौदह किया है और इस वेन्यू के ऊपर दस मैच में दो सौ चौदह, छब्बीस पॉइंट सात पांच की औसत है। अगर इस मैच में अपोनेंट टीम में लेफ्ट हैंड बल्लेबाज ज्यादा नहीं है, रूट के गेंदबाजी करने के चांस कम होंगे, तो फिर सोच समझ के रूट को फैंटेसी टीम में कप्तान वाइस कप्तान करना, क्योंकि पिछले मैच में बल्ले के साथ तैंतीस मार दिए और साथ में विकेट मिल गया था, तो आपकी फैंटेसी टीम में ऐसा कप्तान वाइस कप्तान एक बेहतर चॉइस बनी थी। सैम हेन की बात की जाए तो भाई इसको लेफ्ट आर्म तेज गेंदबाज तंग करते हैं, साथ ही में ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाजों के सामने उतनी फ्रीक्वेंटली रन स्कोर नहीं कर पाता जितना बाकी गेंदबाजों के साथ करता है। तो लेफ्ट आर्म तेज गेंदबाज एक तो विली हो गया, तो विली ने पचपन बॉल में छिहत्तर रन देके दो बार आउट किया है, पेन ने पांच बॉल में चार रन देके आउट नहीं किया, ठीक है। अगर आप इसके रिसेंट परफॉर्मेंस की बात करते हैं, अच्छी रही है, चालीस की औसत है, इस वेन्यू पे एक सौ आठ की बल्लेबाजी औसत है। तो मैं एक बात कह रहा हूं, अब सपोज कर लो आपने बेंटन को फैंटेसी टीम में ड्रॉप कर दिया, तो आपको इनकी टीम के किसी दूसरे बल्लेबाज को तो लेना ही पड़ेगा, तो फिर आप लोग अपनी फैंटेसी टीम में सैम हेन को ले सकते हैं। मैं आपको ये कह रहा हूं, ऐसा आज इस मैच में हरगिज मत करना कि फैंटेसी टीम में बेंटन ले लिया, एलेक्स ले लिया, जोई रूट ले लिया और इन तीन में आपने किन्हीं दो को फैंटेसी टीम में कप्तान वाइस कप्तान कर दिया, और साथ में अगर फैंटेसी टीम में सैम हेन रखा तो आपकी टीम जितना चाहे मर्जी इस मैच में अच्छा परफॉर्म कर दे, लेकिन मेगा लीग में विन करने के चांस कम हो जाएंगे, क्योंकि आपने टॉप तीन बल्लेबाजों को टीम में रखा, आपने सोचा उनमें से कोई दो परफॉर्म करे, उनमें दो को कप्तान वाइस कप्तान कर दिया, तो भाई सैम हेन को बल्लेबाजी करने का मौका कम मिलेगा, कम मौका मिलेगा तो परफॉर्म कैसे कर पाएगा। लेकिन टॉप तीन में से अगर आप कम से कम एक बल्लेबाज को ड्रॉप करते हैं तो फिर आप सोच रहे हैं कि सैम हेन को बल्लेबाजी का मौका मिल सकता है और मिल सकता है तो अच्छा कंट्रीब्यूट भी कर सकता है। आगे चलें, रोमन पोवल आ रहे हैं, तीनों ही मैच में स्टार्ट अच्छा मिला, अच्छे स्टार्ट को बड़ी पारी में कन्वर्ट नहीं किया। सबसे बड़ी दिक्कत स्पिन गेंदबाजों के सामने बल्लेबाजी है, तो देखते हैं अपोनेंट टीम का कप्तान क्या इतना होशियार है कि पोवल के सामने स्पिन गेंदबाज को गेंदबाजी करवा देगा। बाकी साल दो हज़ार चौबीस में बल्लेबाजी औसत बीस पॉइंट नौ तीन की है और इस वेन्यू पे खेले गए एकमात्र मैच में इक्कीस रन मारे। स्पिन गेंदबाजों के सामने स्टैट्स आप लोग अपने स्क्रीन से उठा सकते हैं। ग्रेगरी की बात करें, टीम का कप्तान है और भाई ये साथ में क्या है, बल्लेबाज में नहीं गेंदबाज में कंट्रीब्यूट कर रहा है, ठीक है। पिछले मैच में गेंदबाज से कम कराई क्योंकि जो रूट ने पांच बॉल डाली थी। इस मैच में अगर जो रूट गेंदबाज से कम करता है तो ग्रेगरी दस बॉल डालेगा और पिछले मैच में पांच बॉल डाल के इसको विकेट मिल गया था, तो इस मैच में दस बॉल डाल के विकेट मिलने के चांस इंक्रीज हो जाएंगे। अगर आप बल्लेबाजी की बात करें, साल दो हजार चौबीस में खास कॉन्ट्रीब्यूट बल्ले के साथ है ही नहीं। बाईस मैच में चौदह पॉइंट सात आठ के उससे दो सौ सात रन मारे हैं, कंट्रीब्यूशन जो है वो गेंदबाजी में है। बाईस मैच में सत्रह बल्लेबाजों का आउट किया। वेन्यू पे बात करें, सोलह मैच में एक सौ बीस मारे, बीस की बल्लेबाजी औसत है, सोलह मैच में तेरह बल्लेबाजों का आउट किया। पेन ने अट्ठाईस बॉल में अट्ठावन देके तीन बार, राउफ ने सात बॉल में दस रन देके एक बार इसको आउट कर रखा है। तो ग्रेगरी को फैंटेसी टीम में लेते हो उसकी गेंदबाजी के चलते लेता, ना कि के चलते लेना, ना कि बल्लेबाजी के चलते। अब आप देख लो गेंदबाज कि भाई जिस वक्त ट्रेंट की टीम बल्लेबाजी करेगी उस वक्त अपनी टीम कैसे गेंदबाजों को यूज कर सकती है। तो ध्यान रखना, एक तो पेन हो गया, राउफ हो गया, ये दो ऐसे गेंदबाज जो डेथ में आपको गेंदबाजी करवा सकते हैं। विली मैट हेनरी वो दो गेंदबाज हैं जो आपको पावर प्ले में मैक्सिमम गेंदबाजी करते हुए नजर आएंगे। यानी पिच में अगर स्विंग है तो मैट हेनरी विली को विकेट मिलते हैं, अगर पिच में गेंदबाज को मदद नहीं है फिर पीछे जाके डेथ ओवर के अंदर विकेट मिलने के चांस राउफ और पाइने के इंक्रीज पेन के इंक्रीज होते हैं, ठीक है। तो फैंटेसी टीम में सोच समझ के आपने इन खिलाड़ियों को सेट करना है। अब आगे चलते हैं। तो भाई अगर आपने YouTube channel को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया लेकिन आपको इसी तरह की शानदार इंफॉर्मेशन हर एक मैच की चाहिए तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लो और साथ में telegram channel को ज्वाइन नहीं किया ज्वाइन जरूर करना, जिसका लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सबको मिल जाएगा। अब अपन बात करते हैं वेल्स फायर की टीम की पॉसिबल प्लेइंग इलेवन के बारे में। तो इनकी बात की जाए तो शायद भाई इनकी टीम में भी कोई चेंज आपको इस मैच में नजर नहीं आएगा। इनकी टीम भी सेम इलेवन के साथ इस मैच में उतर सकती है जो खेली पिछले मैच में। कैडमोर की बात की जाए तो बल्लेबाज तो ठीक है, तीन में से दो मैच में स्टार्ट मिला लेकिन बड़े पार में कन्वर्ट नहीं किया। आप भरोसा नहीं कर सकते एक ऐसा बल्लेबाज है, यानी कोई बल्लेबाज अगर हर बॉल में बड़ा शॉट खेलने का ट्राई करेगा तो आप खुद सोचे वो कितनी देर क्रीज पे टिक पाएगा, ठीक है। और वैसे साल 2024 में बात की जाए रन 701 मारे लेकिन बल्लेबाजी औसत 19.47 है। अपोनेंट टीम के सामने छह, इस वेन्यू पे तीन सौ इक्यासी मारे 25.40 की औसत के साथ। अगर सामने कोई एक ऐसा गेंदबाज आ गया जिसके पास एक्स्ट्रा पेस है तो इनको गेंद को टाइम करने में दिक्कत हो सकती है, क्योंकि इस टाइप के गेंदबाजों के सामने बावन बॉल में छप्पन स्कोर किया, छह बार आउट हुआ है। फिलहाल जो गेंदबाज इस वक्त है ट्रेंट की टीम के पास, उन गेंदबाजों के सामने तो इसका पलड़ा भारी रहा। जैसे वुड की इकतीस में तिरपन मार लिया, दो बार आउट हुआ। इमाद वसीम की तेईस में छत्तीस मार लिया, एक बार आउट हुआ। राशिद के छब्बीस में पचास मार लिया, एक बार आउट हुआ। तो इस वक्त जो गेंदबाज ट्रेंट की टीम में उनके सामने परफॉर्मेंस की बात करें तो ये कहा जा सकता है कि इन गेंदबाज ने आउट तो किया लेकिन आउट करने से पहले कैडमोर ने गेंदबाजों के सामने रन मारे हैं, ठीक है। आगे चलते हैं, जोनी बेस्टो आ गया, तीन मैच खेले, तीनों ही मैच में बंदा पूरी तरह फ्लॉप है और स्पिन गेंदबाज के सामने मेरे को इसके बल्लेबाज पे भरोसा ज्यादा होता नहीं है। अगर साल 2024 की बात करें तो भाई 27.33 की औसत है, अपोनेंट टीम के सामने तीन रन मारे, इस वेन्यू पे 22 की बल्लेबाजी औसत है। और भाई अगर आप लोग इनकी टीम को देखते हो ना, वेल्स फायर की टीम को, तो ध्यान से देखो इनकी टीम के छह बल्लेबाज हैं। ये छह के छह बल्लेबाज देख के एक बात दिमाग में आती है कि भाई इनकी टीम दो धारी तलवार है। दी हंड्रेड के अंदर ये एक ऐसी टीम है जिनके बल्लेबाज चले तो ये दी हंड्रेड में सबसे अधिक रन भी मार सकते हैं साल 2024 में। अगर ये बल्लेबाज नहीं चले तो उनकी बल्लेबाजी इतनी गंदी है कि इनकी टीम कम से सबसे कम टारगेट पे आउट हो सकती है। और आप पूरे इस थ्री हंड्रेड टूर्नामेंट के अंदर देख लेना, मेरी ये ऑब्जर्वेशन बिल्कुल ठीक होगी। ये बल्लेबाज सारे आर पार के लेसी देसी लेग लपेटू बल्लेबाज हैं, चल गए तो वारे न्यारे अपनी टीम के कर देंगे, अदरवाइज इनकी टीम को फिर दिक्कत होती जाती है, ठीक है।
ल्यूक की बात की जाए तो 22 की औसत है, इस वेन्यू अपोनेंट टीम के सामने आठ मारा, वेन्यू पे खास है नहीं, लेग स्पिन गेंदबाज के सामने इसकी परफॉर्मेंस रत्ती भर भी नहीं है और सामने राशिद खान जैसा वर्ल्ड क्लास गेंदबाजी करेगा तो इसका क्या हाल होगा सोचने वाली बात है। जो एक क्लर्क पिछले मैच में आया भाई नंबर चार पे, और वैसे भी इनकी टीम का पता नहीं चल रहा कि किस मैच में तो वेल्स खेलेगा तीन पे, किस मैच में क्लर्क खेलेगा। क्लर्क एक मैच में छह पे आता है, एक मैच में तीन पे आ रहा है। जोई की बात की जाए तो भाई देखो बीस की बल्लेबाजी उसे साल दो हजार चौबीस में अपोनेंट टीम के सामने बत्तीस है, वेन्यू पे अट्ठाईस है, तो एवरेज से परफॉर्मेंस है। तीन मैच में एक बार अच्छा स्टार्ट मिला था, तैंतीस नोट आउट किया, बाकी दो मैच में जीरो और पांच पे आउट हुआ है। सामने फुट के सामने छत्तीस में छियासठ मारा, एक बार आउट हुआ है। जॉर्डन थॉम्पसन के सामने सोलह में बाईस मारा, एक बार आउट हुआ है। लेकिन इस वक्त ये बल्लेबाजी मध्यक्रम में कर रहा है तो इसके सामने मेरे को नहीं लगता कि वुड गेंदबाजी करेगा। इसके सामने इमाद वसीम गेंदबाजी करेगा, राशिद गेंदबाजी करेगा, ग्रेगरी गेंदबाजी करेगा। हालांकि ट्रेंट के गेंदबाजों की बात की जाए तो जो वेल्स के टीम के बल्लेबाज हैं इनका पलड़ा फिलहाल थोड़ा भारी है। टॉम एबेल की बात की जाए, ऑर्थो स्पिन गेंदबाजों के सामने एक बल्लेबाज सरेंडर करता है, सामने इमाद वसीम है, तो देखते हैं कि अपनी टीम सही टाइम पे अपने गेंदबाजों का इस्तेमाल करेगी। साल दो हज़ार चौबीस से अट्ठाईस मैच में सात सौ छब्बीस रन अड़तीस की औसत है। अपोनेंट टीम से मैच नहीं खेला, इस वेन्यू पे कोई ज्यादा मैचेस ने खेले नहीं है। गैलन की बात की जाए तो आप इसका देखिए साल दो हज़ार चौबीस से अड़तीस की औसत है, अपोनेंट टीम के सामने इकतीस की, वेन्यू पे बयालीस की, ठीक है। तो अगर इस मैच में आपको रत्ती भर भी ऐसा डाउट हो जाए कि इस मैच में बल्लेबाजी तो छोड़ो, गैलन को गेंदबाजी में कुछ भी कंट्रीब्यूट करने का मौका मिल सकता है, तो अपनी फैंटेसी टीम में ऐसा डिफरेंशियल प्लेयर आप इसको ले सकते हैं। और बल्लेबाजी की बात करें तो भाई तीन मैच में से दो बार तो इसको बल्लेबाजी मिली है, एक बार जीरो किया, एक बार ग्यारह किया। अब आप ये देख लो अपोनेंट टीम के गेंदबाजों को टीम का कप्तान कैसे यूज करता है अपना। इमाद वसीम हो गया, फुड हो गया और साथ में सैमुअल कुक हो गए। ये तीन खिलाड़ी जो आपको पावर प्ले में मैक्सिमम गेंदबाजी करते हुए नजर आएंगे। जैसे पावर प्ले खत्म होगा राशिद खान, जॉर्डन थॉम्पसन, ग्रेगरी गेंदबाजी करेगा। पिछले मैच में जो रूट ने गेंदबाजी कर ली थी, लेकिन मेरे को लगता है जो रूट इस मैच में गेंदबाजी कम करेगा क्योंकि सामने जो टीम है उसमें बहुत सारे राइट हैंड बल्लेबाज है, ठीक है। और फिर अगर आप सत्रह से बीस की बात करते हैं तो सत्रह से बीस में सैमुअल कुक गेंदबाजी कर सकता है, राशिद कर सकता है और तीसरे किसी गेंदबाज की जरूरत पड़ी तो ही ल्यूक वुड गेंदबाजी करेगा। अदरवाइज आपको राशिद और सैमुअल कुक गेंदबाजी करते हुए सत्रह से बीस में नजर आ सकते हैं। अपनी फैंटेसी टीम देख लेते हैं क्या बनी है। जॉनी बेयरस्टो, बेंटन। बेंटन को आप चाहो फैंटेसी टीम में ड्रॉप कर सकते हो, डिपेंड करता है आप कौन से टाइप की लीग ज्वाइन करो, ठीक है। बैटिंग में बात करें, एलेक्स है, जो रूट है। एलेक्स और जो रूट को फैंटेसी टीम में मैं रखूंगा, चाहे टीम पहले बल्लेबाजी करे इनका, चाहे इनकी टीम चेस करे, यहां कोई दिक्कत परेशानी मेरे को है नहीं, मैं बिल्कुल क्लियर हूं। ऑलराउंडर की बात की जाए, फिली है, इमाद वसीम है, ग्रेगरी है, जॉर्डन थॉम्पसन है, ठीक है। जॉर्डन थॉम्पसन जो है ये डेथ में गेंदबाजी करवा लेता है, तो इस वजह से टीम में रखा है, कम लोग लेंगे, लेकिन आप अपनी फैंटेसी टीम में प्रेफरेंस दे सकते हैं, स्पेशली तब जब इनकी टीम पहले गेंदबाजी करे, ठीक है। तो उससे पहले फिली फैंटेसी टीम का वाइस कप्तान है और आपने देखा है फिली अपने टीम के बल्लेबाज को कैसे तंग भी कर सकता है, ठीक है। नीचे गेंदबाजी में आ जाओ, राशिद खान है, हैरिस राउफ है, मैट हेनरी है, ठीक है। तो ये तीनों ही गेंदबाज जबरदस्त गेंदबाज है।
इनमें राशिद खान को प्रेफरेंस कप्तान के लिए इसलिए दी क्योंकि गेंदबाजी तो अच्छी कर रहा है, लेकिन गेंदबाजी अच्छी करने के साथ बल्लेबाजी में कंट्रीब्यूट कर सकता है, तो इसलिए टॉस से वाले फैंटेसी टीम में कप्तान राशिद है, वाइस कप्तान विली है। अगर आप चाहें तो इस मैच में इमाद वसीम राउफ की चॉइस आपके पास, आप इन दोनों के साथ जा सकते हैं। अगर बल्लेबाज में मेरे से पूछेंगे तो मैं किसी भी बल्लेबाज को खास प्रेफरेंस कैप्टन वाइस कैप्टन इस मैच में नहीं दूंगा, ठीक है। तो मेरा फैंटेसी टीम बनके भाई तैयार है। अगर टॉस बाद मेरी फैंटेसी टीम में कोई भी चेंज होंगे सारे बड़े telegram channel में आपको शेयर कर दूंगा। तो मैंने आपको इस वीडियो के अंदर मैच नंबर तेरह और मैच नंबर चौदह दोनों की प्रेडिक्शन शेयर कर दी है। तो जैसे भी आपको टाइम लगे अपने टाइम के मुताबिक अपने टाइम को सही से यूज करते हो आप दोनों मैचेस की इंफॉर्मेशन कलेक्ट करके आज इन दोनों मैच में अच्छा खासा परफॉर्म कर सकते हैं, ठीक है। तो बस भाई आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। आप सबसे एक बार फिर एक मुलाकात होगी नए वीडियो के साथ। तब तक आप सारे भाई लोग अपना ध्यान रखो और अपना प्यार और सपोर्ट यूं ही मेरे साथ बनाए रखो।